नमस्कार, बोल्ड स्काई पर आपका स्वागत है, आज हम करेंगे नासिकाग्र द्रश्टी मुद्रा योग, इस मुद्रा को करने के लिए आप सबसे पहले किसी भी आराम दायक आसन में बैठ जाएं, इसके बाद नाग के आखरी सिरे पर नजरे टिका लें एक साथ दोनों आखों से इस सिरे पर देखने में अगर तकलीफ हो, तो आप पहले दाई आख से कुछ देर देखें, और इसके बाद बाई ओर से कुछ देर देखें इस देखने में आपको जरब भी तनाव महसूस ना हो इस बात का आप खयाल रखें इस मुद्रा को उतनी देर तक ही करें जितनी देर तक आपकी आँखों पर ज्यादा दबाव ना पड़े फिर धीरे धीरे इसे करने का समय आप बढ़ा सकते हैं आपको बता दें कि ना सिकागळ का अर्थ होता है नाक का आखरी छोर, उपरी हिस्सा या अगरभाग इस भाग पर बारी बारी से संतुलन बनाते हुए देखना ही ना सिकागर मुद्रा योग है लेकिन इस मुद्रा को करते वक्त अगर आपको किसी भी तरह की कोई भी तकलीफ होती है तो ये ज्यादा अच्छा है कि आप किसी योग शिक्षक की सलापर ही इस मुद्रा को करें बात करें अगर इस आशन से होने वाले फायदों की तो ये आशन आखों की एक बहतरीन एक्सिसाइस होती है और साथी साथी आपकी मस्तश्क के लिए भी काफी जादा लाबदायक है इसे करने से मन में एक आगरिता बढ़ती है लगातार इसका अभ्यास करने से मूला धार चक्र जागरित होने लगता है जिससे कुंडेलिनी जागरण में मदद नलती है इससे मूला धार चक्र इसलिए जागरित होता है क्योंकि दोनों आखों की बीच ही स्थित है इडा, पिंगला और सुशुमना नाड़ी जो मूला धार तक गई है तो आज हमने आपको बताया किस प्रकार किया जाता है नासिकागर द्रश्टी मुद्रा योग उमीद करते हैं इस मुद्रा का अभ्यास आप सरूर करेंगे और इसके फायदे भी उठाएंगे बहुत जल्द मिलेंगे कुछ ऐसी ही मुद्राओं के साथ फिलालबे के लिए बोल्ड स्काई में पसितना ही